तूफान बिपरजॉय गुजरात के बाद राजस्थान में कहर बरपा रहा है। इसके असर से राज्य के कई इलाकों में 40 घंटे से बारिश जारी है, जिससे बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। कई जिलों में तेज बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। वहीं बिपरजॉय को लेकर Haryana में भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट। बिपरजॉय राजस्थान में कहर बरपा रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 12 घंटे में इसकी राजस्थान के नॉर्थ ईस्ट की ओर बढ़ने की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे में इसके राजस्थान के नॉर्थ ईस्ट की ओर बढ़ने की संभावना है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के महानिदेशक डॉक्टर मृत्युंजय महापात्रा ने बताया है कि चक्रवात की वजह से सिर्फ गुजरात और राजस्थान में बारिश हो रही है। मानसून का इस चक्रवात से कोई लेना देना नहीं है। तूफान की वजह से रेगिस्तानी इलाकों में बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। कई घरों में पाँच फीट तक पानी भरा है। अरब सागर से उठा ये तूफान लो प्रेशर एरिया में बदलकर आज Gwalior से होकर गुजरेगा। Gwalior होता हुआ दक्षिण उत्तर प्रदेश की तरफ चला जाएगा। इसकी वजह से मध्य प्रदेश के राजगढ़ समेत कुछ इलाकों और Gwalior चंबल संभाग में भी बारिश हो सकती है। बीते 24 घंटे में सांचौर में 22, माउंट आबू में 15, शिवगंज में 13.25, चारभुजा में 13, बालोतरा में 8 इंच बारिश हो चुकी है। 500 से ज्यादा गांव की बिजली गुल है। पाली जिले में 8 तो सांचौर में 5 बांध ओवरफ्लो है। पांचला बांध टूट जाने से आधा सांचौर जलमग्न है। इस सीजन में राजस्थान में 300 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है, जो मेघालय के बाद सबसे ज्यादा है। विशेषज्ञों का कहना है कि 23 से 26 जून के बीच मध्य प्रदेश में मानसून की एंट्री हो सकती है। बिपरजॉय के चलते Haryana के 15 शहरों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। नॉर्थ ईस्ट के अरुणाचल, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, सिक्किम में मानसून की बारिश हो सकती है। असम में ब्रह्मपुत्र नदी उफान पर है। तेरह जिलों में बाढ़ से अड़तीस हजार से ज्यादा लोग प्रभावित हुए हैं। राजस्थान में आज भी एनडीआरएफ को अलर्ट पे रखा गया है। वैसे राजस्थान से बिपरजॉय की कमजोर होने की संभावना जताई जा रही है। db live ki report.